अच्छली बीबीसी के दिल्ली आफिस पर आएकर विफाकी टीम पहुशने की खबर मिली है इसी को लिकर के अप्रेस कॉंफेंस कर रहे हैं दिल्ली में बीजेपी के प्रवक्ता गौराव भाटिया तो ये एजेंसिया हो या राहूल गांदी और कॉंग्रिस पार्टी और जो राध्यतिक दल विपक्ष में हैं उनको बड़ा दर्द होता है सबसे पहले तो बीबी सी का जो इतिहास है कलंकित काला दुएश भावना से भारत के खिलाफ कारे करने का रहा है और कॉंग्रिस पार्टी को सबसे पहले तो ये याद करना चाहिए किस तरह से देश की प्रधान मंत्री श्रीमती इंद्रा गांदी जी ने खुद बीबी सी पे बैन लगाया बीबी सी रिपोर्टिंग करे निश्पक्ष पत्रकारिता करे भारत का सम्विधान ये हग उन्हें देता है लेकिन किस तरह की पत्रकारता की आड में एक एजेंडा आगे बढ़ाया जाता है वो मैं आपके समक्ष रख दू jah there is a reporting that was done by the BBC in a program they unleashed the most venomous attack against our country the program presenter refer to a commander of a terrorist outfit operating in कश्मीर as charismatic young militant एक आतंगवादी जो भारत की अखंडता के खिलाफ शक्ति खड़ी हो रही है उसको BBC ने बताया करिश्माई युवा उग्रवादी है करिश्माई युवा उग्रवादी ये किस तरह की रिपोर्टिंग है आप भारत में कारे करना चाहते हैं और भारत के संविदान को तार-तार करते हैं भारत की अखंडता को चोट पहुचाने का प्रयास करते हैं इसी तरह से पूरे विश्व में भारत अपनी संस्कृती अपनी विविदा के लिए जाना जाता है यहां क्या त्योहार हैं सबके क्या भाव हैं वो बिना जाने बी-बी-सी ने कहा होली इस फिल्थी होली इस फिल्थी फेस्टिवल बी-बी-सी वाट दो आप वेस्टिवल्स उप इंडिया and citing this example will go a very long way to show how venomous how shallow the reporting of the BBC is adding to that we all rivier father of the nation Mahatma Gandhi ji but BBC wishes to operate in India yet refuses to respect the icons of the country you